नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग 35 प्लस क्वेश्चन देखेंगे जो कि BARC के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है या आधारित होता है? नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, उत्परिवर्तन, सामूहिक संरक्षण। तो देखिए जो हाइड्रोजन बम होता है यह आपका नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है और जो परमाणु बम होता है वह आपका नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो दूसरा क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है कि परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित होता है, तो यह आपका नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है और जो नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है वह आपका हाइड्रोजन बम रहता है। रडार के आविष्कारक कौन हैं? तो देखिए ऑप्शन है Frank Whittle, Landsteiner, Albert Teller, Marconi. तो देखिए जो रडार के आविष्कारक थे वह रॉबर्ट वाटसन वाट थे। तो रडार के आविष्कारक रॉबर्ट वाटसन वाट हैं। बट क्या है कि जो रडार का प्रारूप दिया था वह टेलर एवं यंग ने दिया था। तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है वह कह रहा है कि रडार के आविष्कारक कौन है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन जो मिल रहा है अल्बर्ट टेलर मिल रहा है, तो हम लोग अल्बर्ट टेलर पर टिक करके आएंगे। बट अल्बर्ट जो रडार का खोज किया गया था वह रॉबर्ट वाटसन वाट के द्वारा किया गया था, लेकिन जो रडार था उसका जो प्रारूप दिया गया था वह टेलर और यंग के द्वारा दिया गया था। तो यहाँ पर याद रखिएगा ये कि अल्बर्ट टेलर जो है जो थे यह रडार का प्रारूप दिए थे, आविष्कार तो रॉबर्ट वाटसन वाट ने किया था। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अगर दोनों अगर ऑप्शन में आ जाता कि रडार के आविष्कारक कौन है, अगर अल्बर्ट टेलर भी दे देता और रॉबर्ट वाटसन वाट भी दे देता तो आपको रॉबर्ट वाटसन वाट पर क्लिक करके आना था, तो वहाँ पे आप लोग टिक करके आते हैं रॉबर्ट वाटसन वाट। तो रॉबर्ट वाटसन वाट ने रडार का खोज किया था, लेकिन जो रडार का प्रारूप दिया था वह टेलर और यंग ने दिया था। तो इस कन्फ्यूजन से दूर हो जाएं, दोनों में क्या डिफरेंस है ये आप लोग देख लीजिएगा। चौथा क्वेश्चन है कि न्यूट्रिनो की खोज किसने किया था? देखिए जो न्यूट्रिनो होता है इसका खोज चैडविक ने किया था। तो यहाँ पर डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, चैडविक ने किया था। सॉरी, यहाँ पर है कि न्यूट्रिनो की खोज, न्यूट्रिनो की खोज जो किया गया था यह पाउली के द्वारा किया गया था। तो यहाँ पर इसका फोर का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो न्यूट्रिनो होता है यह लगभग आपका द्रव्यमान रहित व आवेश रहित मूल कण है और इसकी खोज 1930 में, 1930 में पाउली ने किया था। और न्यूट्रिनो का भी प्रतिकण होता है जिसे हम लोग एंटी न्यूट्रिनो कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा फोर का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। न्यूट्रिनो की खोज पाउली ने किया था 1930 ईस्वी में।
और न्यूट्रिनो का भी प्रतिकण होता है, जिसे हम लोग एंटी न्यूट्रिनो के नाम से जानते हैं। और ये भी आपको पता होगा कि यह लगभग द्रव्यमान रहित यानी कि रेस्ट मास व आवेश रहित मूलकण होता है। तो ये हो गया न्यूट्रिनो के बारे में। अब है हमारा पांचवा क्वेश्चन कि आवर्त के नियम की खोज किसने की? टोरिसेली ने, आइंस्टीन ने, जॉनसन ने, मेंडलीफ ने। तो आवर्त के नियम का खोज किया था मेंडलीफ ने। तो पांचवें का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, मेंडलीफ। छठा क्वेश्चन है कि प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? Pauli, Enrico Fermi, Moseley, Roger Bacon. तो देखिए जो प्रथम नाभिकीय रिएक्टर था यह बनाया गया था एनरिको फर्मी के द्वारा। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, एनरिको फर्मी। और यह एक ऐसी युक्ति होती है जिसमें यूरेनियम 235 का नाभिकीय विखंडन कराया जाता है। और प्रथम नाभिकीय रिएक्टर एनरिको फर्मी के निर्देशन में अमेरिका के शिकागो विश्वविद्यालय में सन 1942 में बनाया गया था। और नाभिकीय रिएक्टर में विखंडन की श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए हम लोग कैडमियम या फिर हम लोग बोरान का क्षण हम लोग यूज करते हैं। तो याद रखिएगा कि जो नाभिकीय रिएक्टर में विखंडन होता है उस रिएक्शन को हम लोग नियंत्रित करने के लिए कैडमियम या बोरान की लंबे क्षणों का यूज करते हैं। तो ये हो गया हमारे नाभिकीय रिएक्टर के बारे में। अब यहाँ पर सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम हाइड्रोजन बम कब खोजा गया था? तो देखिए जो प्रथम हाइड्रोजन बम खोजा गया था उन्नीस सौ बावन में खोजा गया था। तो यहाँ पर इसका सेवन का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन में खोजा गया था। और देखिए इस क्या होता है कि नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर आपका हाइड्रोजन बम कार्य करता है, नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर, यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन के सिद्धांत पर कार्य करता है नाभिकीय संलयन, ये जो है हाइड्रोजन बम। और इसमें क्या होता है कि जब दो या अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं तो अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है और इस अभिक्रिया को ही हम लोग नाभिकीय संलयन कहते हैं। और सूर्य से जो प्राप्त प्रकाश और ऊष्मा ऊर्जा का जो मुख्य स्रोत होता है वह भी आपका नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो अब चलिए इतना हम लोगों ने जान लिया हाइड्रोजन बम के बारे में। अब है हमारा आठवां क्वेश्चन कि प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? आवेशहीन, धन आवेशयुक्त, ऋणावेशयुक्त, कोई नहीं। तो देखिए जो प्रोटॉन होता है ये आपका धनावेशित होता है, तो एट का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आवेशहीन होता है आपका न्यूट्रॉन और ऋण आवेश होता है आपका इलेक्ट्रॉन। नौवां क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो आपको भी पता होगा इलेक्ट्रॉन आपका ऋणावेशित कण होता है, धनावेशित आपका प्रोटॉन होता है, आवेशहीन आपका न्यूट्रॉन होता है। तो यहाँ पर आपका नाइन का बी आंसर करेक्ट होगा।
अब है हमारा दसवां क्वेश्चन कि न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? धन आवेश युक्त, ऋणावेश युक्त, आवेशहीन, इनमें से कोई नहीं। तो जो न्यूट्रॉन होता है यह आपका होता है आवेशहीन होता है। धन आवेश आपका प्रोटॉन होता है, ऋणावेश आपका न्यूट्रॉन हो सॉरी इलेक्ट्रॉन होता है। तो इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है, प्रोटॉन पर धनावेश, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, यानी कि आवेशहीन होता है। तो यहाँ पर दस का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, आवेशहीन होता है न्यूट्रॉन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? ऑटो हान ने, माइकल फैराडे ने, विलियम साल्क ने, गैलीलियो ने। तो देखिए जो परमाणु बम होता है इसका जो खोज किया गया था यह किया था ऑटो हान ने। तो परमाणु बम का आविष्कार ऑटो हान ने किया था। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए जो परमाणु बम होता है यह आपका नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी कि यह न्यूक्लियर फिजन के सिद्धांत पर कार्य करता है। और इसमें क्या होता है कि यूरेनियम 235 पर मंद गति से न्यूट्रॉनों की बमबारी की जाती है, तो इसका भारी नाभिक विभक्त हो जाता है, यानी कि वह टूट जाता है और साथ ही बहुत ऊर्जा उत्सर्जित होती है। और इस अपक्रिया को हम लोग नाभिकीय विखंडन कहते हैं। और परमाणु बम जो होता है यह आपका अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन अपक्रिया पर आधारित होता है। और प्रथम परमाणु बम जो था यह आपका 1945 में बनाया गया था और जिसका विस्फोट द्वितीय विश्व युद्ध में 6 अगस्त 1945 को जापान के हिरोशिमा पर तथा जो दूसरा विस्फोट था वह 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर किया गया था। तो इतना हम लोगों ने जान लिया परमाणु बम के सिद्धांत के बारे में और नाभिकीय विखंडन के बारे में और इनका कब विस्फोट किया गया था परमाणु बम का, इन सब के बारे में हम लोगों ने जान लिया। अब देखिए अब यहाँ पर है कि प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था। तो देखिए जो प्रथम परमाणु बम था यह आपका बनाया गया था 1945 में। तो प्रथम परमाणु बम जो बनाया गया था 1945 में बनाया गया था। अभी हम आ, आपको बताए हैं 1945 में बनाया गया था। और जो हाइड्रोजन बम था वह उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। तो यहाँ पर आप हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब हमारा तेरह नंबर का क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? हेंडरसन ने, रदरफोर्ड ने, जे जे थॉम्सन ने, जेम्स चैडविक ने। तो आपको पता होगा जो इलेक्ट्रॉन का खोज किया था वह जे जे थॉम्सन या थॉम्सन ने किया था। प्रोटॉन की खोज किया था किसने? तो देखिए प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया था। तो यहाँ पर हमारा चौदह का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया था। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Rutherford, James Chadwick, Galileo, Newton. देखिए न्यू न्यूट्रॉन की खोज जो था यह खोजा था जेम्स चैडविक ने। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने किया था। सोलह नंबर का क्वेश्चन है कि पोलियो के टीका का खोज किसने किया था? John Harrison, John Salk, J J Thomson, Z Johnson. तो जो पोलियो का टीका होता है इसका खोज किया था जॉन ई साल्क ने। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, जॉन ई साल्क।
अब है सत्रह नंबर का क्वेश्चन, डायनामाइट के आविष्कारक कौन है? ऑप्शन है Alfred Nobel, Mendeleev, Torricelli, Michael Faraday. तो देखिए जो डायनामाइट है इसका आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने, तो इन्हीं के नाम पर हमारा नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? Pauli, Anderson, John Salk, Roentgen. तो देखिए जो पॉजिट्रॉन होता है इसका खोज किया था एंडरसन ने, तो यहाँ पर इसका अट्ठारह का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने किया था। और पॉजिट्रॉन जो होता है यह आपका धनावेशित मूलकण है जिसका द्रव्यमान व आवेश परिमाण में इलेक्ट्रॉन के बराबर होते हैं, इसलिए इसे इलेक्ट्रॉन का हम लोग एंटी पार्टिकल यानी कि प्रतिकण भी कहते हैं। तो इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण बोलते हैं हम लोग पॉजिट्रॉन को। और इसकी खोज एंडरसन ने कब किया था? उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में किया था। तो उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में खोज किया गया था पॉजिट्रॉन का। अब है हमारा उन्नीस नंबर का क्वेश्चन, किसकी वेधन क्षमता अधिक होती है? अल्फा किरण, बीटा किरण, गामा किरण, न्यूट्रॉन की। तो देखिए जिसकी वेधन क्षमता ज़्यादा होती है वह होता है गामा किरण। तो गामा किरणों की वेधन क्षमता इन चारों में सबसे ज़्यादा होती है। बीस नंबर का क्वेश्चन है कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? Thomas Alva Edison, Galileo, Alexander Graham Bell, G Marconi. तो टेलीफोन जो होता है इसका आविष्कार किया था अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने। तो बीस का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, Alexander Graham Bell. Solar system की खोज किसने की थी? कॉपरनिकस, केपलर, आर्यभट्ट, न्यूटन। तो जो सोलर सिस्टम होता है इसका खोज किया था कॉपरनिकस ने। तो यहाँ पर इसका इक्कीस का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, कॉपरनिकस ने सोलर सिस्टम की खोज की थी। नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या होता है? ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन, प्रोटॉन। तो देखिए नाभिकीय विखंडन में जो ट्रिगर के रूप में हम लोग इस्तेमाल करते हैं वह हमारा न्यूट्रॉन होता है। तो यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, न्यूट्रॉन नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर का कार्य करता है। क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? मेंडलीफ ने, मैडम क्यूरी ने, मैक्स प्लैंक ने, रंजन ने। तो देखिए मैक्स प्लैंक का क्वांटम सिद्धांत आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उसके हेडिंग से ही आपको पता चल जाएगा कि मैक्स प्लैंक का क्वांटम सिद्धांत, यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, मैक्स प्लैंक ने क्वांटम सिद्धांत दिया था। रेडियो धर्मिता का आविष्कार किसने किया था? Henri Becquerel, Albert Einstein, Robert Koch, Landsteiner. तो जो रेडियो धर्मिता का आविष्कार किया था यह किया गया था हेनरी बेक्यूरेल के द्वारा। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस सिद्धांत पर आधारित होता है? जीनोम प्रभाव, डॉपलर प्रभाव, डी ब्रागली प्रमेय, ऊष्मागतिकी का सिद्धांत। देखिए जो बिग बैंग थ्योरी है यानी कि महाविस्फोट सिद्धांत है, यह जो है डॉपलर प्रभाव पर आधारित है। तो 25 का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, डॉपलर प्रभाव पर बिग बैंग थ्योरी आधारित है। इसमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? क्लोरीन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। तो जो सूक्ष्म तत्व होता है वह हमारा हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन, क्लोरीन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में सबसे छोटा है या सूक्ष्म तत्व है। 27 नंबर क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? तो आपको पता होगा कि जो भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर है वह हमारा अप्सरा था। तो अप्सरा यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया था? चैडविक ने, थॉम्सन ने, न्यूटन ने, मिलिकान ने। तो देखिए इलेक्ट्रॉन के आवेश का जो निर्धारण किया गया था यह मिलिकान के द्वारा किया गया था। तो इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण मिलिकान ने किया था। बट यहाँ पर देखिए जो इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी यह टॉमसन ने किया था या थॉम्सन ने। तो इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन या थॉम्सन ने किया था, बट उसके जो आवेश का निर्धारण किया गया था वह मिलिकान के द्वारा किया गया था। अब उनतीस नंबर का क्वेश्चन कि परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण कौन सा है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, इनमें से कोई नहीं। तो परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण जो होता है वह रहता है इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन सबसे हल्का कण है। लकड़ी की आयु ज्ञात करने के लिए हम लोग किसका सहायता लेते हैं? कार्बन चौदह, यूरेनियम, कोबाल्ट, पोलोनियम। तो देखिए अगर आपको लकड़ी की आयु ज्ञात करना है तो इसके लिए हम लोग कार्बन चौदह का यूज करेंगे। तो कार्बन चौदह लकड़ी की आयु ज्ञात करने के लिए सहायक होता है। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो अभी हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि एंटी पार्टिकल जो है, जो होता है ये पॉजिट्रॉन, यह होता है आपका इलेक्ट्रॉन का। तो इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण पॉजिट्रॉन है। तो इकतीस का यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। और आपको पता होगा कि यह एक धनावेशित मूलकण है पॉजिट्रॉन, जिसका द्रव्यमान व आवेश परिणाम में इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है और इसकी खोज 1932 में एंडरसन ने किया था। अब चलते हैं हम लोग बत्तीस नंबर के क्वेश्चन पे। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि पृथ्वी के आयु का आकलन किस प्रकार से किया जाता है? यूरेनियम डेटिंग से, कार्बन डेटिंग से, परमाणु घड़ी से, जैविक घड़ी से। देखिए पृथ्वी की आयु का जो आकलन हम लोग करते हैं यह करते हैं हम लोग यूरेनियम डेटिंग से। पृथ्वी की आयु का आकलन यूरेनियम डेटिंग से करते हैं। तो यहाँ पर हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। गामा किरण की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने, पॉल विलार्ड ने, रंजन ने, बेकुरल ने। देखिए यहाँ पर गामा किरण की बात कर रहा है तो गामा किरण की खोज हेनरी बेकुरल ने किया था। तो गामा किरण की खोज बेकुरल ने किया था। जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया गया था? कार्बन, रेडियो कार्बन डेटिंग से, यूरेनियम डेटिंग से, परमाणु डेटिंग से, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो जीवाश्म की आयु का निर्धारण हम लोग करते हैं वह रेडियो कार्बन डेटिंग से करते हैं। तो यहाँ पर हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, रेडियो कार्बन डेटिंग से।
पोलोनियम की खोज किसने की थी? तो देखिए जो पोलोनियम होता है इसकी खोज किया गया था मैरी क्यूरी द्वारा। तो पोलोनियम की खोज मैरी क्यूरी ने किया था। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो देखिए जो अक्रिय गैस है यह खोजा था रैमजे ने। तो रैमजे ने अक्रिय गैसों की खोज की थी। डायनामाइट में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन, ओलिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, मैलेइक अम्ल। तो देखिए जो डायनामाइट बनाने के लिए हम लोग जो गैस यूज करते हैं वह नाइट्रोग्लिसरीन होता है। तो सैंतीस का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब बताइए कमेंट बॉक्स में आप लोग कि जो डायनामाइट होता है इसकी खोज किसने की थी? तो डायनामाइट की खोज किसने की थी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं उसका नाम। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें। डेली यहाँ पर एक वीडियो डाला जाता है। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और हमारा ऑब्जेक्टिव जी के नाम से एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ पर आप लोग अपना करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन देख पाएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.